हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब के चैनल पे। और आज हम पहले लेक्चर, ये जो हमारा पहला लेक्चर है Higher Education के बारे में, और एक इंट्रोडक्शन हम छोटा सा लेने वाले हैं। तो Higher Education क्या है भाई? जो भी आप ग्रेजुएशन के बाद करते हो वो Higher Education है। आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते हो, पीएचडी करते हो, पोस्ट डॉक करते हो, ये सारा उच्च शिक्षा में आता है। तो Higher Education में क्या-क्या चीज़ें हैं, पहले क्या जब देश आज़ाद नहीं था तो कैसे ये सिचुएशन थी, शिक्षा के क्या-क्या माध्यम थे, इसके अलावा देश आज़ाद हुआ तो क्या हमारा सिस्टम बना, Higher Education को कैसे रेगुलेट करते हैं, कितने टाइप की यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हम इस इस पूरे के पूरे कोर्स में पढ़ेंगे, जो कि डेली शाम को सात बजे होने वाला है। आज थोड़ा हल्के होकर चलते हैं, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि सिलेबस में क्या-क्या है और क्या-क्या चीज़ें हमको पढ़ना है। काफ़ी बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है, सबको गुड इवनिंग है। और आइए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, मेरा नाम kumar bharat है, Paper 1 का मैं ट्रेनर हूँ, जेआरएफ क्वालिफाई किया है और सरल से सरल एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करता हूँ कठिन से कठिन कंसेप्ट की। और डेली शाम को सात बजे हमारी क्लास होती है और आजकल हम पढ़ने वाले हैं Higher Education के बारे में। तो आज एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन यहाँ पे ले लेते हैं हम लोग। और स्टार्ट करने से पहले बात करते हैं अनअकैडमी के, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है और घर बैठे बैठे Paper 1 पेपर 2 दोनों की तैयारी आप यहाँ कर सकते हैं डेली live classes के द्वारा। इसके अलावा मॉक टेस्ट भी हैं, सब कुछ आपको मिलेगा और कुछ आपको रेफर करने की जरूरत नहीं रहेगी। तो बहुत सारे ट्रेनर्स आप देख सकते हैं अपने अपने कोर्सेज बनाते हैं, मतलब कंटेंट की कोई कमी नहीं है। मेरे भी कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, मॉक टेस्ट भी इसके अंदर मिलते हैं। तो Unacademy Learning App download कर लीजिए और यहाँ पे आपको स्पेशल क्लासेस भी मिलती हैं जो कि फ्री होती हैं। पहले हर ट्रेनर की live classes आप देखिए और अगर आपको पसंद आता है तो Subscription ले सकते हैं। जितनी ज़्यादा वैलिडिटी का आप लेंगे उतना आपको सस्ता पड़ेगा। और KB10 code का, KB10 जो कोड है इसका यूज़ ज़रूर करिएगा। इसको यूज़ करने से आपको दस परसेंट का डिस्काउंट और मिल जाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कोड है, इसको बिल्कुल याद रखिएगा। तो Higher Education में सबसे पहली चीज़ जो हम पढ़ते हैं वो है pre and post independence education system India का। तो आपको पता है जब आज़ादी हुई, जब अंग्रेज रूल करके गए तो हमको बहुत सारी चीज़ें समझ में आई। जो भी आज तकनीक हम यूज़ कर रहे हैं वो कैसे काम करती है, एजुकेशन का क्या सिस्टम होता है, ऑफिसेस का क्या सिस्टम होता है, कैसे देश को संभाला जाता है, अलग-अलग विभाग कैसे बनते हैं, उन विभागों में कर्मचारियों से काम कैसे कराया जाता है, उनकी भर्ती कैसे होती है, ट्रेन से एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाया जाता है, डाक को एक जगह से दूसरी जगह कैसे भेजा जा सकता है, तमाम चीज़ें हैं जो कि प्री इंडिपेंडेंस वाला जो इंडिया था वहाँ नहीं थी।
पोस्ट इंडिपेंडेंस से हमको बहुत सारी चीज़ें समझ में आई कि इस भौतिक जगत को और डेवलप करने के लिए क्या क्या करना चाहिए। तो बेसिकली आपको पता है जो वेस्टर्नर्स हैं वो भौतिक जगत को डेवलप करने के लिए फेमस हैं, भौतिकवादी जिनको कहते हैं। तो उन्हीं से जो भी चीज़ें हैं वो हम लोग ने सीखी। और इसी के बीच शिक्षा भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो बिल्कुल ढांचा पहले अलग था शिक्षा का और उसके बाद ढांचा बिल्कुल अलग हो गया आज़ादी के बाद, क्योंकि हमने अपनी शिक्षा में जो वेस्टर्न चीज़ें थी उसको ऐड करा। तो जैसे कि आपको पता है कि पहले ज़माने में क्या था भाई, गुरुकुल सिस्टम होते थे और गुरु केवल बोल करके बातें बताता था, उन बच्चों को याद कर लेनी होती थी। और हम लोग जो पढ़ते थे वो वेदों के बारे में पढ़ते थे, जो हमारे पुराण हैं या जो पुराने ज़माने की चीज़ें हैं, रामायण है, महाभारत है, इन सब का हम लोगों को ज्ञान, ये शिक्षा कहलाता था। उसके बाद शिक्षा के मायने बदल गए, ठीक है। तो पहले गुरुकुल सिस्टम था, उसके बारे में हमको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद एंशंट सेंटर्स जो थे इंडिया में, तक्षशिला, नालंदा यूनिवर्सिटीज़ थी, वहाँ क्या होता था, कहाँ स्थित थी, इनसे क्वेश्चंस बन रहे हैं, ये हमको पढ़ना होगा। और फिर बात आती है पोस्ट इंडिपेंडेंस, यानी कि जब आज़ादी हो गई तो पहले कॉलेजेस कौन से बने गए, सबसे पहले सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ कौन सी थी, और क्या क्या गवर्नमेंट गवर्निंग बॉडीज़ हैं Higher Education में, कौन कौन से मेजर विभाग हैं बड़े बड़े और उनके अंडर में सब कुछ आता है। तो ये एजुकेशन सिस्टम हमको पूरा समझना है। तो पहले क्या सीन था आज़ादी से पहले और बाद में क्या हो गया, ये चीज़ें जो हैं नए सिलेबस में इंक्लूड हुई और इससे काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं। प्री इंडिपेंडेंट, जी हाँ बिल्कुल ज़रूरी है, जो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ उसी से क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो उसको पढ़ना पड़ेगा कि क्या क्या होता था। हाँ ठीक है। इंडिपेंडेंट इंडिया की टीचिंग मेथड पढ़ना क्यों ज़रूरी है नेट एग्जाम में? प्री इंडिपेंडेंट की भाई आपको अपनी संस्कृति पता होनी चाहिए ना, प्री इंडिपेंडेंस में पहले कैसे एजुकेशन होता था ये आपको जानकारी होनी चाहिए, शायद ugc net वालों को लगता है, इसलिए आपको पढ़ना है। सर आप जो Higher Education में जो पढ़ा रहे हैं, जो थोड़ा आप पीडीएफ देना तो अच्छा होगा, क्योंकि रटना पड़ेगा ना बार बार। हाँ ठीक है, मैं पीडीएफ भी दे दूंगा जो रटने वाली चीज़ें होंगी, ठीक है। Do you cover all the topics और sub topics of ten units here on YouTube और is it necessary to take up plus subscription? यहाँ पे जो मैं पढ़ा रहा हूँ मेरा अपना तरीका है, प्लस पे आपको और ट्रेनर भी मिलेंगे, मेरे जो कोर्सेज हैं वो तो मिलेंगे ही, और भी ट्रेनर्स से आपको पढ़ने का मौका मिलेगा, उनका अपना नोट्स होगा, मेरा अपना नोट्स है, तो ज़्यादा आपको जानकारी मिलेगी। और पेपर टू भी अनअकैडमी पे मिलेगा साथ में, तो इसी फीस के अंदर पेपर टू भी आपको मिल जाएगा। हाँ, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि प्री एंड पोस्ट इंडिपेंडेंस से आएंगी। अगली चीज़ है governing bodies in higher education system. तो जो हमारा पूरा ढांचा है Higher Education का, हालांकि जो एनईपी आया है 2020 के साथ ही साथ ये भी खबर आई है कि अब यूजीसी को हटा देंगे, एआईसीटीई को हटा देंगे और एक कॉमन बॉडी आ जाएगी जो सारी की सारी चीज़ें देखेंगी। अगर ऐसा होता है, लागू होता है, तो हमारा Higher Education का सिलेबस बहुत बड़ा बदलने वाला है।
लेकिन अभी तक ऐसा कुछ आया नहीं है, तो जो उसे पहले से चल रहा है उसी के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। तो गवर्नमेंट बॉडीज Higher Education में तीन टाइप की हैं, तीन मेजर रोल्स हैं। एक गवर्नमेंट बॉडीज है जो कि पॉलिसी बनाती हैं, दूसरी हैं जो कि रेगुलेट करती हैं, उसका पालन करती हैं, और तीसरी हैं ये मान्यता देती हैं, चेक करती हैं, वेरीफाई करती हैं कि ये सब काम सिस्टम से हो रहा है या नहीं हो रहा है। प्लीज़ इंक्रीज वॉल्यूम, आप वॉल्यूम इंक्रीज कर दीजिए, मेरा तो फुल है वॉल्यूम यहाँ पे, आप थोड़ा अपने सिस्टम का या फ़ोन का वॉल्यूम इंक्रीज कर दीजिए। जी हाँ, गुरुकुल में ऋषि होते थे टीचर, ठीक है। बुद्ध सोसाइटी के टाइम पे शिक्षा उन सभी के लिए था जो जो योग्य थे, चाहे जिस भी जाति या रेस के हों। हाँ, नालंदा में। टेलीग्राम लिंक पिन कर दीजिए, okay. Telegram let's crack NTA UGC NET, इससे आप सर्च कर लीजिए, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो पॉलिसी मेकिंग में कौन आता है भाई? एमएचआरडी, ठीक है। तो अब ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि एमएचआरडी का नया नाम क्या हो गया है? तो एमएचआरडी का नया नाम हो गया है एमओई, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। तो ये सबसे जो नीति बनाती है शिक्षा के अंतर्गत, वो सबसे पहले यहीं से बन के आती है, एमएचआरडी से या मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से। और उसके बाद आता है रेगुलेशन। तो रेगुलेशन मतलब कि जो नीतियां बन गई हैं अब उस पर काम करना। तो यूजीसी जो है और भी दो चार संस्था है जिसको हम लोग डिस्क्रिप्शन में पढ़ेंगे, उनका फुल फॉर्म क्या है। तो यूजीसी आपको पता है, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, यूजीसी, ठीक है। ये जो है ये रेगुलेट करता है और भी कई सारी चीज़ें हैं। और तीसरा है अक्रेडिटेशन, जो नाक वगैरह है, ठीक है, ये सारे के सारे वेरीफाई करते हैं कि भाई ये जो पॉलिसी बनी है और ये जो रेगुलेट हो रही है ये सही से कॉलेज लेवल पे काम कर रही है, यूनिवर्सिटी लेवल पे काम कर रही है कि नहीं कर रही है। तो ये अक्रेडिटेशन का काम करते हैं, मान्यता प्रदान करने का या इसको वेरीफाई करने का काम करते हैं। तो ये तीन चीज़ें हैं मेन, ठीक है। तो हाँ, पीपल एनवायरनमेंट खत्म हो गया है और अब हम कुछ नई चीज़ों के बारे में यहाँ पे पढ़ रहे हैं। उसके बाद आता है टाइप्स ऑफ यूनिवर्सिटीज़। तो कितने कितने टाइप की यूनिवर्सिटीज़ होती हैं। तो एक होती है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, जो कि सबसे ज़्यादा जिसका एक कहते हैं ना वैल्यू है, जो केंद्र सरकार के अधीन आती है। फिर आती है स्टेट यूनिवर्सिटी, जो बहुत छोटी छोटी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं हर राज्यों में, राज्यों के अंदर, तो वो स्टेट यूनिवर्सिटी होती है। फिर डीम्ड टू बी होती है, जिसको बना दिया जाता है कानून पास करके। फिर होती है प्राइवेट, यानी कि कोई निजी व्यक्ति अपना पैसा लगा के मान्यता लेना चाहे किसी सेंट्रल या स्टेट यूनिवर्सिटी से, अफिलिएशन ले सकते हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटी वाले, या तो स्टेट से या तो सेंट्रल से, ठीक है। जैसे भाई एमिटी यूनिवर्सिटी है, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटीज़ हैं, सब क्या है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। कुछ लोगों, कुछ स्टेक होल्डर्स, उन्होंने अपना पैसा लगाया, इन्वेस्टमेंट करा है और किसी सेंट्रल या स्टेट यूनिवर्सिटी से मान्यता ले रहे हैं। मतलब अगर आप यहाँ से करते हो कुछ ग्रेजुएशन वगैरह, तो आपको जो डिग्री मिलती है उस पर किसी सेंट्रल या स्टेट यूनिवर्सिटी का नाम लिखा रहता होगा कि भाई इससे मान्यता प्राप्ति है कॉलेज है।
एंड then Meta universities मतलब कि जो आ, जो छोटे छोटे कैंपस बना दिए जाते हैं आ, किसी बड़ी यूनिवर्सिटी के अंदर उनका इंफ्रास्ट्रक्चर का खर्चा बचाने के लिए, तो मेटा यूनिवर्सिटीज़ में आती हैं। इग्नू डिस्टेंट ओपन यूनिवर्सिटी है। ओपन यूनिवर्सिटी एक अलग टाइप है जिसके बारे में पूरा का पूरा चैप्टर है, उसके बारे में हम समझेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो हाँ, तो आगे हम लोग बात करते हैं, टाइप हो गया ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग। तो ओपन यूनिवर्सिटीज ये अलग टाइप है और इसके बारे में भी काफ़ी सारी क्वेश्चंस बनते हैं, बिल्कुल अलग ही, इसलिए मैंने इसको चैप्टर बना दिया है। इग्नू है, कुछ स्टेट यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, ठीक है, स्टेट ओपन यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, मिक्स्ड मोड वाली यूनिवर्सिटी होती है, कुछ ऐसी यूनिवर्सिटी हैं जो आ, दोनों तरीके से आप पढ़ सकते हो वहाँ पे। मिक्स्ड मोड मतलब कि कुछ कोर्सेज वहाँ डिस्टेंट वाले भी चलते हैं, कुछ परमानेंट वाले भी चलते हैं। कुछ ऐसी यूनिवर्सिटी हैं दोनों प्रोवाइड कराती हैं कि भाई आपको एमए करना है तो आप रेगुलर मोड पे वाला एमए भी कर सकते हो, उसका फीस थोड़ा ज़्यादा होगा, और आप डिस्टेंट मोड वाला भी ले सकते हो, उसका फीस थोड़ा कम होगा और एडमिशन का क्राइटेरिया भी थोड़ा सही होगा। और फिर आती है dual mode university. Dual mode में क्या है कि एक ही कोर्स होता है, मान लो एमए का कोर्स है, एक ही कोर्स आप लोगे, लेकिन अब दोनों तरीके से आप कर सकते हो। चाहो तो आप वहाँ क्लास जा करके अटेंड कर लो, नहीं तो फिर घर पे बैठ के ही वो क्लास व्यू कर लो। मतलब अगर आप क्लास में नहीं जाना चाह रहे हो तो वहाँ कैमरा वगैरह लगा है, घर पे आप बैठे हैं, ऑनलाइन आपका आईडी पासवर्ड आपको मिला है, वहाँ से आप लॉगिन करेंगे और आराम से वो प्रसारित हो रहा होगा, आप उसको देख पाएंगे। तो ड्यूअल मोड मतलब घर जाओ, घर पे बैठ के करो या वहाँ क्लास में जाके करो, दोनों मोड उसके अंदर है, ठीक है। हाँ, ओपन वाला भी नेट के लिए एलिजिबल है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी जो है वो आपकी निजी यूनिवर्सिटी है, किसी व्यक्ति ने अपना पैसा लगा करके उसको खोला है। और डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है कि पहले ना तो वो स्टेट यूनिवर्सिटी है ना तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी, अभी नई यूनिवर्सिटी बनी है और उसको फिर आ, पास करा करके आ, जो है उसको दर्जा दिलवाया गया है। लेकिन वो ज़रूरी नहीं कि वो प्राइवेट ही हो, वो प्राइवेट ज़रूरी नहीं कि वो प्राइवेट हो, वो कोई भी हो सकती है, बट वो बाद में बनी है डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी, ठीक है। और ज़्यादा डिटेल में हम लोग जब ये पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे। यूपीटीयू भी ओपन यूनिवर्सिटी है। यूपीटीयू मेरे हिसाब से मिक्स्ड मोड है, क्योंकि यूपीटीयू के बहुत सारे, यूपीटीयू बेसिकली अफिलिएशन देता है बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस को, और साथ ही साथ डिस्टेंट मोड भी कोर्सेज यूपीटीयू में होते हैं, तो दोनों टाइप के कोर्सेज वो रखता है अपने साथ। जी हाँ, जेएनयू है सेंट्रल यूनिवर्सिटी। हाँ हाँ, जब बेटा इसको पढ़ाएंगे तो डिटेल में पढ़ाएंगे, अभी तो मैं आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं इसके अंदर।
अनअकैडमी में ट्रैवल एंड टूरिज्म का मैनेजमेंट का कोर्स अवेलेबल होगा, देख लीजिए, ऐप डाउनलोड कर लीजिए। मुझे आइडिया नहीं है क्योंकि बहुत सारे कोर्सेज ऐप के अंदर हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है हमारे पास? अगला है academic administration and PhD basics. तो कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो पीएचडी बेसिक्स के भी आए हैं कि पीएचडी कितने ड्यूरेशन का होता है, कोर्स वर्क कितने टाइम का होता है, कोर्स वर्क में कितने क्रेडिट लेने होते हैं, एंट्रेंस के लिए क्या एलिजिबिलिटी होती है, इससे जुड़े कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं रिसेंटली। तो ये पीएचडी बेसिक्स का हो गया। फिर है भाई कि पहले जब ओल्ड सिलेबस था Higher Education का, उसमें पॉलिटी एक आता था जो बच्चों को बहुत डराता था। मुझे तो बड़ा डर लगता है पॉलिटिक्स, क्योंकि मुझे कुछ नहीं आता है राजनीति में। अब जिनको इंटरेस्ट है उनको सब पता होगा कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है, प्रधानमंत्री कहाँ कहाँ विजिट करता है, ये कैसे होता है, वो चुनाव कैसे होते हैं, लोकसभा में क्या होता है, कितने स्पीकर होते हैं, ये सब चीज़ें उसके अंदर पहले आती थी। अभी वो चीज़ नहीं देखी जा रही है रिसेंटली, पॉलिटी भी सिलेबस में कहीं लिखा नहीं है। उसकी जगह एक नई चीज़ ऐड हुई है, वो है एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन। इसका मतलब कि जो एक यूनिवर्सिटी है वहाँ जो एक आप देखते हो एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट होता है हर यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ कौन कौन कर्मचारी होते हैं, कितने कितने डिपार्टमेंट होते हैं, चांसलर वाइस चांसलर क्या होता है, हेड ऑफ डिपार्टमेंट क्या होता है, डीन क्या होता है, इन सब के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी से क्वेश्चन बन रहे हैं। तो पॉलिटी अब नहीं आता है, काफ़ी लोग अब भी परेशान होते हैं और अब भी मैं देखता हूँ क्लासेस चल रही हैं, चीज़ें चल रही हैं, लोग पढ़ रहे हैं, डर रहे हैं, लेकिन अभी रिसेंटली पिछले जब से सिलेबस चेंज हुआ है तब से पॉलिटी का एक भी क्वेश्चन देखा नहीं गया है। तो पॉलिटी से आप डरे ना, पॉलिटी का नहीं आएगा, केवल एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे थोड़ा सा समझना पड़ेगा। इसका भी हमने एक चैप्टर बनाया है, इसको भी हम समझेंगे। Not interested but interest लेनी अब ज़रूरी होगी। अच्छा, रेगुलर और डिस्टेंस का वैल्यू क्या एक है? हाँ, लगभग एक है, लेकिन आपकी प्रिपरेशन कम हो पाती है। काफ़ी बच्चे इसमें इंटरेस्टेड रहते हैं कि भाई हम डिस्टेंस से करेंगे तो क्या नेट के एलिजिबल है? बिल्कुल एलिजिबल है, लेकिन आप खुद सोचिए कि एक जगह आप फोर्स होते हैं डेली क्लास करने के लिए और एक जगह होता है करें ना करें जब पेपर होगा। तो जो डिस्टेंस एजुकेशन है वैल्यू सेम है, उसके बावजूद भी आपकी पढ़ाई नहीं हो पाती है, आपकी एजुकेशन बनी नहीं पाती है। और जो रेगुलर मोड पे आप करते हो भाई, कभी कुछ वाइवा होता है, कभी कुछ आ, पढ़ाई होती है, कभी चेकिंग होती है, कभी कोई पूछ लेता है फ्रेंड से, आप उसमें बात करते हो, कुछ प्रोजेक्ट बनाते हो, तो उस चक्कर में आपकी पढ़ाई हो जाती है। तो हमेशा ध्यान देना, जो बच्चे डिस्टेंस करते हैं उनके साथ यही प्रॉब्लम आ जाती है कि प्रैक्टिस नहीं हो पाती है उतनी। मैंने खुद एमबीए डिस्टेंस किया है, मैंने कॉमर्स एमकॉम डिस्टेंस में किया है, दो मेरे तीन मास्टर्स हैं, लेकिन जो मैंने डिस्टेंस में किया उसमें मेरा नेट नहीं निकला कभी भी। क्यों नहीं निकला? क्योंकि उतनी पढ़ाई हो ही नहीं पाती है और उसमें नंबर तो ऐसे ही मिल जाते हैं कि पास हो जाओ। और जो मैंने लिंग्विस्टिक्स करा वो फिर बीएचयू में गया, अपना घर छोड़ करके मैं गया, हॉस्टल में रुका, फिर वहाँ पे माहौल भी वैसा मिला तो वहाँ जेआरएफ निकल गया फोर्थ सेमेस्टर करते करते। तो वो अंतर आ ही जाता है भाई, वैल्यू भले सेम हो लेकिन भाई पढ़ाई अगर करनी है तो रेगुलर पे ही कोशिश करें।
डीम्ड यूनिवर्सिटी, डीम्ड क्या रहे हैं बेटा, जब लेसन में बनाऊंगा तब पूछ लेना, अभी मुझे भी बहुत ज़्यादा, मुझे दस दस सेक्शन पढ़ाने होते हैं और सब मेरे साथ एक साथ मेरे माइंड में नहीं रहता है। इस समय डीम्ड टू यूनिवर्सिटी क्या है एग्जैक्टली मेरे माइंड में नहीं है टू बी ऑनेस्ट। जब मैं लेसन बनाऊंगा तो मैं आपको क्लियरली समझा दूंगा, ठीक है। आ, हाँ जी, हाँ, लोकसभा राज्यसभा वगैरह अब नहीं आएगा। तो chancellor, vice chancellor, academic councillor, council, court of university, board of directors, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में हम यहाँ पे एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन में पढ़ेंगे। उसके बाद है टेक्नोलॉजी इन एजुकेशन। तो टेक्नोलॉजी या आईसीटी जो है आप देखते हो नए सिलेबस में हर चीज़ में डाल दिया गया है। रिसर्च में भी आखिरी टॉपिक है technology in research, teaching aptitude में भी है technology in teaching aptitude, communication में भी टेक्नोलॉजी है, आईसीटी तो है ही हमारा टेक्नोलॉजी वाला। अब Higher Education में भी क्या क्या चीज़ें गवर्नमेंट कर रही है, जैसे स्वयं एक प्लेटफॉर्म है, ज्ञान धारा धारा ज्ञान वाणी, जी सेट जो सैटेलाइट है, इन सबसे जुड़े क्वेश्चंस आने लगे हैं। ई पाठशाला है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि गवर्नमेंट कर रही है। तो इनसे जुड़े भी अब क्वेश्चंस बनने लगे हैं, आपको अवेयरनेस रखनी पड़ेगी कि कौन सी वेबसाइट, कौन सा पोर्टल गवर्नमेंट दिन ब दिन लॉन्च कर रही है। डिजी लॉकर एक चीज़ है, आप सबको पता होगा, अपनी मार्कशीट्स वगैरह आप रख सकते हो, वो भी क्वेश्चन इसके अंदर आ चुका है। तो ये सारी चीज़ें हैं। क्या रेगुलर और डिस्टेंस शायद नहीं कर सकते, ठीक है। तो आ, क्या रेगुलर और डिस्टेंस दोनों एक साथ कर सकते हैं? नहीं कर सकते भाई। मैनेजमेंट से एग्ज़ाम दे रहा हूँ, मैंने भी डिस्टेंस से ही पढ़ना सही से नहीं पढ़ा सही से। हम्म ठीक है। तो मैं बीएचयू से भी हूँ, मेरा पीएचडी भी तीन जगह का है। पीएचडी जो है मैंने सबसे पहले आईआईटी दिल्ली में एडमिशन लिया, फिर वहाँ छोड़ दिया, फिर मैंने बीएचयू में एडमिशन लिया, वहाँ छोड़ दिया, और फिर लखनऊ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया, और वहाँ पे भी मैं अभी आजकल कुछ जा नहीं रहा हूँ खास, क्योंकि मेरे पास यही इतना काम हो गया टीचिंग वाला, तो अब टीचिंग बाद में करनी थी, उसके लिए पढ़ना पड़ेगा, पीएचडी करो चार साल पाँच साल छः साल, उसके बाद टीचिंग में जाओ। तो मुझे तो टीचिंग करने को यही मिल गया, तो अब वो भी थोड़ा सा पीछे ही होता जा रहा है। तो देखो क्या होता है, बट मतलब मैंने बहुत यूनिवर्सिटीज़ का एक्सपीरियंस लिया अपनी लाइफ में। Lucknow university, Punjab technical university, Kanpur university, IIT Delhi, BHU, Lucknow Lucknow university का फिर से सबसे आखिरी में फिर से, तो बहुत सारी मैं जगह पे गया हूँ इन सब चक्करों में।
ठीक है, कर सकते हैं एक रेगुलर एक डिस्टेंस। पीएचडी मेरे कॉलेज में होता है पास में, क्या वहां से कर सकती हूँ? देखो भाई, पीएचडी करना है या पोस्ट ग्रेजुएशन करना है, जो कन्वीनियंट हो जाएगा उससे करिएगा। जैसे मैंने एक बार पीएचडी के लिए दिया था एंट्रेंस, हैदराबाद में एक यूनिवर्सिटी है, इफ्लू नाम है उसका, किसी ने शायद नाम सुना हो, वहां मेरा हो गया था। लैंग्वेजेस के लिए वो सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी है, जो मेरा फील्ड है ना लैंग्वेजेस वाला, उसके लिए बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है। बट मैं नहीं गया वहाँ पे, क्योंकि आप थोड़ा सा माइंड में ये रखो कि भाई आप यहाँ यूपी में हो, फिर वहाँ कम्यूट करोगे, हैदराबाद जाओगे, फिर उधर जाओगे, फिर उधर जाओगे, तो आप थक जाओगे। तो जो बगल में है यूनिवर्सिटी वो अच्छी है आपके लिए। और इंडियन एजुकेशन कोई इतना भी बहुत अच्छा नहीं है कि भाई ये यूनिवर्सिटी दूर है तो भाई बहुत ही अच्छी पढ़ाई होगी। हाँ, नाम किसी का कम ज़्यादा होता है, लेकिन पढ़ाई हर जगह आप जानते हो कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी कैसी होती है, सो आपको खुद ही पढ़ना होता है। टू बी ऑनेस्ट सब खुद ही पढ़ना होता है, कोई ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ता है कहीं जाने का, ठीक है। और कानपुर से हम भी कर रहे हैं। अच्छा जी, आपको सबसे बेस्ट कौन, आप सबसे बेस्ट होता है बेटा सेल्फ स्टडी, और सारी यूनिवर्सिटी एक बराबर होती हैं, ठीक है। आपने किस एज में जेआरएफ किया? अच्छा, मैंने जेआरएफ करा था 2016 में, ठीक है, चार साल हो गए। तो ठीक है, टेक्नोलॉजी की हम बात करेंगे, ज्ञान वाणी, ज्ञान धारा, स्वयं, ई पाठशाला, डिजी लॉकर, बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसके अंदर आएंगी। और उसके बाद अगला पॉइंट है different institutions and policies for higher education. तो अब यहाँ पे भी भाई देखो, Higher Education सबसे पहले समझ लो कि टोटल रट्टा है, टोटल रट्टा है Higher Education, इसमें कुछ भी समझने वाला नहीं है। फिर भी मैं अपने तरफ से बेस्ट करूंगा कि आपको समझ में आ जाए, रट्टा भी कम से कम करना पड़े। लेकिन जैसे पीपल एनवायरनमेंट में हमने देखा कि एक लेक्चर रट्टे वाला था, एक सेशन हमारा रट्टे वाला था, बाकी सब समझने वाला था। यहाँ पे टोटल रट्टे वाला है। और जैसे पीपल एनवायरनमेंट में कुछ कॉन्फ्रेंसेस थी, कुछ अग्रीमेंट्स थे एनवायरनमेंट के लिए, उसी तरीके से आ, हमारी सरकार एजुकेशन के लिए भी बहुत सारी पॉलिसीज बनाती रहती है, कॉन्फ्रेंसेस करती रहती है, स्कीम्स निकालती रहती है, वो भी Higher Education में आता है। जैसे ज्ञान है, रूसा है, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, नेशनल नॉलेज कमीशन है, आ, कोठारी कमीशन है, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये शायद आ गया प्राइवेट यूनिवर्सिटी से, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे तमाम पॉइंट्स हैं, उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। कौन सी कमीशन कब हुई, किसने करी, क्या उसके अंदर था, क्या क्या स्कीम्स आई, क्या क्या रिफॉर्म्स हुए, ये सारी की सारी चीज़ें बहुत बड़ी हैं इसके अंदर, और इससे भी बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे बनते हैं, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे।
सर जेआरएफ, जेआरएफ वैलिड होता है अगर यूनिवर्सिटी चेंज करते हैं? बिल्कुल वैलिड होता है, आप जेआरएफ ट्रांसफर करा सकते हो। लेकिन मैं आपको अपने बारे में बताऊं तो मैंने केवल एक साल जेआरएफ की फेलोशिप ली, उसके बाद मैंने जेआरएफ की फेलोशिप नहीं ली है, क्योंकि बहुत प्रॉब्लम हो गया। मतलब मतलब कि हो सकता है आपका सरलता से हो जाए अगर आपके यूनिवर्सिटी वाले कोऑपरेटिव हैं, और जैसे आईआईटी वगैरह मतलब थोड़ी होती है ना सही यूनिवर्सिटी होती है, तो वहाँ सब प्रोसेस से हो जाता है ट्रांसफ़र। लेकिन अगर आप किसी सरकारी यूनिवर्सिटी में हैं और कुछ बहुत ज़्यादा सब लोग जो होते हैं जा, जानते हो ना सरकारी लोग कैसे होते हैं, तो बड़ा प्रॉब्लम होता है। मेरे को हुआ, मतलब एक साल मैंने लिया और एक साल बाद जब मैंने शिफ्ट करना चाहा तो आ, बहुत प्रॉब्लम आई, फिर मैंने गिव अप कर दिया, मैंने कहा कि मुझे नहीं चाहिए फेलोशिप। तो प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए जिस यूनिवर्सिटी से पक्का हो जाए पीएचडी करना है वहीं जेआरएफ लगाना, क्योंकि अगर ये माइंड में रखोगे ट्रांसफर हो सकता है तो ये मान के चलो नहीं हो सकता है, बहुत टफ होता है। फिर दिल्ली भी जाना, दिल्ली भी मैं गया एक बार, यूजीसी के ऑफिस गया, तो मैंने दिल्ली में यूजीसी का ऑफिस भी देखा है, दो ऑफिस यूजीसी के हैं, एक main office university grant commission वाला, वहाँ पे भी मैं गया हूँ, और जो नेट से रिलेटेड काम जहाँ होता है साउथ दिल्ली में जो ऑफिस है वहाँ पे भी मैं गया हूँ। ठीक है, तो बहुत घूमना पड़ता है भाई, आ, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए जैसे नेट का जो सर्टिफिकेट है आपका, मान लीजिए घर बदल गया है या आपने मान लीजिए एड्रेस अपनी गलत डाली थी फॉर्म भरते समय, तो फिर आपको साउथ दिल्ली वाले में जाना पड़ता है, वहाँ पे आपको अपना एड्रेस चेंज कराना पड़ेगा, वहाँ स्टेटस देखना पड़ेगा स्पीड पोस्ट का कि कब आएगा या आया है नहीं आया है, तो इसके लिए भी मैं काफ़ी टाइम गया हूँ वहाँ पे। कोठारी कमीशन क्वेश्चंस आया है प्रीवियस ईयर में, जी हाँ, कोठारी कमीशन ही वो पहला कमीशन है जहां पे इसको टेन प्लस टू किया गया था और जिसको अब फिर से एनपीई में फाइव प्लस थ्री प्लस थ्री करके कर दिया गया है, ठीक है, प्लस फोर भी कर दिया गया है। तो ये चीज ध्यान रखना कि कोठारी कमीशन इसीलिए ज्यादा फेमस है और इसीलिए ज्यादा आता है टेन प्लस टू की वजह से। और इस बार ऐसा हो सकता है कि अगर पेपर होगा तो एनपीई के बारे में भी आए, तो एनपीई को भी हम डालेंगे और जितना ज्यादा आप पढ़ सकें एनपीई के बारे में, पक्का एक क्वेश्चन एनपीई से आना है। ठीक है, तो दोनों चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं। तो ये हो गए डिफरेंट इंस्टीट्यूशन एंड पॉलिसीज, और ये टोटल चीजें हैं जो हम डेली सात बजे पढ़ने वाले हैं। सात बजे आ जाइएगा कॉपी पेन लेकर के। ये प्रॉपर पूरा का पूरा Higher Education का सिलेबस है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक हफ्ते में इसको कवर कर लेंगे, सात सात दिन से ज़्यादा नहीं लगेगा। और, और ये मत पूछिएगा कि क्या सर इसी के अंदर से सब कुछ आएगा, नहीं, ऐसा नहीं है, बहुत सी सारी चीज़ें हैं, कहीं से भी पूछ लेते हैं। मैं आपको सारे टॉपिक्स एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, टॉपिक्स एक बार आपके कमांड में आ, आ जाएंगे, उसके बाद उन टॉपिक्स को सर्च करके किसी दूसरी जगह देख के उसके बारे में आप और एडिशनल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि इन्फॉर्मेशन का यही है भाई, जितना पूछ लो जितना बना लो उतना कम है, तो वो चीज़ आपके ऊपर रहेगी। ठीक है, can I do PhD through distance mode from IGNOU? Distance में मत करना, पीएचडी डिस्टेंस में मत करना, पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हो, पीएचडी मत करना।
सर नहीं बताएंगे क्या? नहीं, क्या नहीं बताना है? सब्जेक्ट क्या है? लिंग्विस्टिक्स, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिपीट होते हैं? नहीं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिपीट नहीं होते। और एक बात मैं आपको बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जितने जैसे सेट हो रहे हैं ना, जैसे मान लो आजकल पांच दिन आपका पेपर चलता है और हर पांच दिन में दो दो आपके शिफ्ट होती हैं, तो टोटल कितने, दस सेट्स टोटल बनते हैं, ठीक है। तो अभी जो रिसेंटली पेपर हुआ दिसंबर उन्नीस का, मेरे पास सारे सारे सेट्स रहते हैं और मैं सबकी एनालिसिस करता हूं, तो दस सेट्स का मतलब है पाँच सौ क्वेश्चंस पूरे पेपर उनके। तो मैंने एनालिसिस करी तो ये पाया कि अब जो है क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। मतलब जैसे मान लीजिए आज मेरा सुबह पेपर था, वो मैं पेपर करके आया, तो अगले दिन वाले सुबह के पेपर में भी चार पांच क्वेश्चन वही हैं, फिर अगले दिन के शाम वाले क्वेश्चन में भी चार पांच क्वेश्चन वही हैं, फिर मतलब कि इतने कम क्वेश्चन उनके पास इस समय है, क्योंकि भाई 500 क्वेश्चन मायने रखता है, हर बार 500 डिफरेंट क्वेश्चन कैसे ही लेके आओगे। तो इस बार वाले में क्या है, क्योंकि क्या है ना कि जब पेपर खत्म होता है आपका तो आपको कुछ मिलता तो नहीं है ना, आपको क्वेश्चन आप लिख करके ले जा सकते हो, जो आप रफ वर्क करते हो वो भी वो लोग रख लेते हैं। तो एक ही मतलब एक ही ड्यूरेशन वाले जो पेपर है ना, उनमें वो क्वेश्चंस अब रिपीट करने लगे। अब अगली बार ऐसा होगा नहीं होगा पता नहीं है, इस बार मैंने ऑब्जर्व करा, और जून वाला जो पेपर हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, उसमें भी ऐसा नहीं था, रिपीट नहीं हुए थे। लेकिन दिसंबर वाले में उसी शिफ्ट के मतलब शाम वाली में रिपीट ज़्यादा हो गए, अगले दिन की सुबह वाले में कुछ क्वेश्चन रिपीट हो गए। मतलब रिपीट का मतलब वर्ड्स बदल के भी नहीं, सेम टू सेम वही क्वेश्चन रिपीटेड। लेकिन इस बार जो क्वेश्चन हुआ, मान लो जून में जो क्वेश्चन हुआ, तो ऐसा अभी तक नहीं देखा गया कि दिसंबर में सेम टू सेम वही क्वेश्चन आया हो। एक दो क्वेश्चन आ गए हों तो पता नहीं, बट ऐसा कुछ मतलब बहुत ज़्यादा कोई चीज़ नहीं दिखाई दी। लेकिन क्या रिपीट होता है इसको समझ लेना, कुछ चीज़ें तो रिपीट होती है ना, क्या होती है वो कंसेप्ट होते हैं, कंसेप्ट रिपीट होते हैं। जैसे मान लो हमने बात की रूसा के बारे में, ठीक है, अब मान लीजिए कि इस बार दिसंबर में रूसा के बारे में कुछ क्वेश्चन आया है कि ये कब लागू हुआ था, चलिए मान लीजिए आया है, तो अब अगली बार क्या है कि अगली बार ये तो नहीं आएगा कि ये कब हुआ था, लेकिन रूसा क्या है, इसके अंदर क्या क्या स्कीम्स आई, किसने इसको स्टार्ट करा, ये पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि कंसेप्ट रिपीट हो जाता है। तो इसीलिए हम कंसेप्ट्स की बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ग्लोबल इनिशिएटिव जो है यहाँ पे रूसा है, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा शिक्षा अभियान, नेशनल नॉलेज कमीशन, इनके बारे में पढ़ लो, ये हमेशा रिपीट होंगे और इन्हीं से क्वेश्चंस बन करके आएंगे, ठीक है जी।
लखनऊ यूनिवर्सिटी में कैसा लगा आपको? मेरा वहाँ एंट्रेंस क्वालिफाई है, क्या वहाँ करना सही रहेगा? देख लो और अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में, कहीं नहीं मिले तो लखनऊ यूनिवर्सिटी कर लेना। बट लखनऊ यूनिवर्सिटी में एक्चुअली ग्रोथ कम हो गई है, मतलब बच्चे कम आना स्टार्ट हो गए, ऐसा मैंने ऑब्जर्व करा है। क्योंकि जब मैं मैंने पहले फ्रेंच का फ्रेंच का सर्टिफिकेशन मैंने करा था लखनऊ यूनिवर्सिटी से, तो वहाँ पे मतलब ग्रोथ थी उस समय, बहुत पहले करा था, सालों पहले, मतलब बहुत बच्चे आते थे। लेकिन मुझे लगता है कि अब जितने भी लखनऊ में लोग हैं ना, वो कहीं निकल लेते हैं, दिल्ली निकल लेते हैं, या बहुत लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी में उतनी मुझको वॉल्यूम नहीं दिखाई दी लोगों की, मतलब बहुत खाली खाली सा था। बीएचयू में फिर भी वॉल्यूम लगती है क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स आते हैं, तो ये मुझे चीज़ थोड़ी सी लगी वहाँ पे। हाँ, सेम टॉपिक आएंगे लेकिन क्वेश्चन घुमा फिरा के आएंगे। सर गवर्नमेंट जॉब में हूँ तो कैसे रेगुलर पीएचडी हो पाएगा? आ, थोड़ा सा ऑफ वगैरह मिलता है। मेरे साथ एक लड़का था बीएचयू में, आ, वो सीटेट उसने क्वालिफाई करा था, वो टीचर था प्राइमरी, लेकिन वो ऑफ ले करके किसी तरीके से पीएचडी कंप्लीट कर रहा था। तो गवर्नमेंट जॉब्स में तो मेरे हिसाब से कुछ होता होगा जिससे कि आप ऑफ ले सकते हो बीच में। कुछ बोल के दिखाइए फ्रेंच में। अरे बीएचयू में एंट्रेंस बेटा वेबसाइट पे देख लेना, शायद साल में दो बार होता है, बहुत आइडिया मुझे नहीं है इसका भी। Can anybody tell me six fifteen वाली क्लास में क्या डिस्कशन करा था? अच्छा ठीक है जी, तो चलिए कल से आ जाइएगा सात बजे से हम लोग इसको पढ़ना स्टार्ट करेंगे, Higher Education को पूरा कंप्लीट करेंगे। और KB10 code जरूर से यूज़ करिएगा जिससे आपको दस परसेंट का डिस्काउंट अनअकैडमी मिलता है। और अनअकैडमी पे फ्री क्लासेस भी होती हैं, जैसे कि मैंने बताया स्पेशल क्लासेस फ्री होती हैं, live classes का मज़ा आपको मिल सकता है अनअकैडमी ऐप पे। अपने फेवरेट ट्रेनर्स को फॉलो करिए और उनकी क्लासेस देखिए आराम से, अच्छी लगे तो KB10 code use करिए और Subscription ले लीजिए। तो चलिए मिलते हैं गाइस कल सात बजे और शुभारंभ करते हैं Higher Education का, उसको थोड़ा सा पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, नेट एंट्रेंस कब होगा भाई, देखते हैं कब होता है। ठीक है, तो चलिए गाइस।